सबसे पहले हमें कटोरी और चमश ले लेंगे उसके बाद हमने मेगलो का एलोवेरा जेल लिया है जो 110 रुपीज का है आप कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं जो मार्केट में अवेलेबल हो मेडिकल शॉप में भी मिल जाएगा और अगर आपके आप फ्रेश एलोवेरा हो तो बहुत अच्छी बात है लेकिन उसकी प्रॉब्लम आएगी आपको से फ्रीज में भी स्टोर करना होंगा यह हमने दो चमश ले लिया है उसके बाद हम ग्लिसरीन एट करेंगे जो की रिफाइन ग्लिसरीन नाम से आता है और आप वो कोई भी यूज कर सकते हैं मैंने जो जो हमने टू चमश एट करती है और इसके बाद इन दोनों को आपस में अच्छी से मिला लेंगे जो की एलोवेरा जेल जो है ठीक होता है इसकी यह थोड़ी थोड़ी ग्लिसरीन एट करेंगे तो पूरी मिलाकर हमने थ्री चमश ग्लिसरीन एट करती है और अब इसे से कलर आ रहा है इसके बाद हम कोकोनट ओल एट कर देंगे जो की लगबग सभी के घरों में अविलेबल होता है जो हम सिर्फ आधा चमश ही एट करेंगे इससे जो ऑईडी हो जाएंगा हमारा लोशन इसलिए हमें थोड़ा ही एट करना है थंडी के दिन है जो यह तो यह ज करता है हमने आदा चमश कोकनट ओल भी आड़ कर दिया है अब इन तीनों को हमने मिक्स कर लेना है बहुत अच्छे से इसके बाद हम में इंग्रेजिएंट करेंगे जो की विटामिनी के कैप्सुल से जो इवियो और नाम से मिलती है ग्रीन कलर के लिए हमने यह यलो कलर में भी मिलती है जिसके हम टू कैप्सुल से एड़ करेंगे और इसके बाद अच्छे से मिला लेंगे यह आपको किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाएंगी मैंने तो ट्वेंटीवन रुपीज का पैक लिए है टेन कैप्सुल का जो बहुत ही चीफ रेच में मिल जाएंगा और अब हम गुलाब जला एड़ करेंगे यानि कि रोज वॉर्टर जो लास्ट इंग्रिएंट है हमारा स्वोटर हम चार चमज आड़ करेंगे इससे हमारे लोशन को एक पर्टिकूलर ठेक प्रेंस मिल जाएंगा और बीच बीच में हम इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे अब मैं आपको अपलाई करके दिखाती हूँ इसे अपने हैंड पर चमज से मैंने थोड़ा से लगा लिया है और अब इसे अच्छे से लगा दूंगे देखिए फ्रेंस कितने अच्छे से शाइन कर रहा है ये जो हमने coconut oil डाला था उसके कारण ये बहुत अच्छे से शाइन कर रहा है और ये 24 hour work करेगा आपको हर बार लगाना नहीं पड़ेगा दिन में सिर्फ एक बार अपलाई करना होगा देखिए फ्रेंस मेरे दोनों हाथों में कितना डिफ्रेंस दिख रहा है बोड़ी लोशन क को ये बहुत पसंदाये होंगा